नमस्कार, मैं KAILASH SHARMA एक बार फिर उपस्थित हूं आपके सामने कक्षा 7 रुचिरा भाग 2 का दूसरा पाठ लेकर, जिसका नाम है दुर्बुद्धि ही विनश्यति। दुर्बुद्धि विनश्यति। दुर्बुद्धि का अर्थ है बुरी बुद्धि वाला, विनश्यति यानी नष्ट होता है, अर्थात बुरी बुद्धि वाला नष्ट होता है। तो आइए शुरू करते हैं कहानी दुर्बुद्धि ही विनश्यति। अस्ति मगध देशे फुल्लोत्पल नाम सरः। मगध देशे यानी मगध देश में फुल्लोत्पल नाम, फुल्लोत्पल नाम का सरह यानी एक तालाब अस्ति है। मगध देश में फुल्लोत्पल नाम का एक तालाब है। तत्र वहां संकट विकटौ हंसौ निवसतः। वहां पर यानी उस तालाब में संकट विकटौ, संकट और विकट नाम के हंसौ दो हंस निवसतः रहते हैं। कम्बुग्रीव नामकः तयोः मित्रम् एकः कूर्मः अपि तत्रैव प्रतिवसति स्म। कम्बुग्रीव नामकः, कम्बुग्रीव नाम का तयोः मित्रम, तयोः यानी उन दोनों का, किनका? संकट और विकट नाम के हंसों का। मित्रम यानी मित्र, एकः कूर्मः एक कछुआ, अपि भी, तत्रैव यानी वहीं, प्रतिवसति स्म रहता था। उस तालाब में संकट और विकट हंसों का एक मित्र कम्बुग्रीव नाम का कछुआ भी रहता था। अथ एकदा, एकदा यानी एक बार, धीवराः तत्र आगच्छन्, धीवराः यानी मछुआरे, तत्र यानी वहां, आगच्छन् आए। इस चित्र में देखें ये मछुआरे हैं धीवराः, ये है कम्बुग्रीव और ये संकट और विकट नाम के दो हंस। तो एक बार कुछ मछुआरे उस तालाब के पास आए। ते अकथयन, उन्होंने कहा, वयम श्वः मत्स्य कूर्मादीन मारयिष्यामः। वयम यानी हम, कौन? वो मछुआरे। तो हम श्वः यानी कल, मत्स्य कूर्मादीन, मत्स्य यानी मछली, कूर्म आदीन कछुए आदि को, मछली और कछुए आदि को मारयिष्यामः मारेंगे। हम कल आएंगे और मछली और कछुए आदि को मारेंगे। एतत् श्रुत्वा कूर्मः अवदत्। एतत् श्रुत्वा यह सुनकर कूर्मः अवदत् कछुआ बोला, मित्रे हे मित्रो, किम युवाभ्याम धीवराणाम वार्ता श्रुता? किम क्या, युवाभ्याम तुम दोनों के द्वारा, धीवराणाम मछुआरों की वार्ता बातें, श्रुता सुनी? क्या आप लोगों ने मछुआरों की बात सुनी? अधुना किम अहम करोमि, अधुना यानी अब, किम अहम करोमि मैं, किम यानी क्या, करोमि करूं, अब मैं क्या करूं, वो तो कल आके हमें मारेंगे। ये हैं इस गद्यांश से संबंधित कठिन शब्दार्थ।
हंसौ अवदताम, दोनों हंस बोले, प्रातः यद उचितम तत्कर्तव्यम। प्रातः यानी सुबह, यद उचितम जो सही हो, जो तुम्हें सही लगे, तत्कर्तव्यम वह करना चाहिए, जो तुम्हें सही लगे वही कर लेना। कूर्मः अवदत, कछुआ बोला, मैवम मा प्लस एवं, मा यानी नहीं, एवं यानी ऐसा, इस प्रकार नहीं यानी ऐसा कहने से काम नहीं चलेगा। यद यथा हम अन्यम हृदम गच्छामि तथा कुरुतम, यथा जिस प्रकार, अहम यानी मैं, अन्यम हृदम दूसरे तालाब को, गच्छामि जाऊं, मैं दूसरे तालाब में चला जाऊं, तथा कुरुतम ऐसा कीजिए, आप कोई ऐसा उपाय करो जिससे मैं दूसरे तालाब में चला जाऊं। हंसौ अवदताम, दोनों हंस बोले, आवाम किम करवाव, आवाम यानी हम दोनों, किम करवाव क्या करें, हम दोनों क्या कर सकते हैं। कूर्मः अवदत, कछुआ बोला, अहम युवाभ्याम सह आकाश मार्गेण अन्यत्र गंतुम इच्छामि। अहम मैं, युवाभ्याम सह तुम दोनों के साथ, आकाश मार्गेण आकाश मार्ग से यानी आकाश में उड़कर, अन्यत्र दूसरी जगह, गंतुम इच्छामि जाना चाहता हूं। हंसौ अवदताम, दोनों हंस बोले, अत्र कह उपायः, अत्र यानी यहाँ अर्थात इसमें, कह उपाय है क्या उपाय है, इसका क्या उपाय हो सकता है। कच्छपः वदति, कछुआ कहता है, युवाम काष्ठ दंडम एकम चंचुआ धारयताम। युवाम तुम दोनों, काष्ठ दंडम लकड़ी के एक डंडे को, चंचुआ अपनी चोंच से, धारयताम पकड़ लेना। तुम एक लकड़ी के डंडे को दोनों तरफ से अपनी चोंच से पकड़ लेना। अहम काष्ठ दंड मध्य अवलंब्य युवयोः पक्ष बलेन सुखेन गमिष्यामि। अहम मैं, काष्ठ दंड मध्य, काष्ठ दंड यानी लकड़ी के डंडे के, मध्य यानी बीच में, अवलंब्य लटक कर, युवयोः पक्ष बलेन तुम दोनों के पंखों की ताकत से, सुखेन गमिष्यामि, सुखेन यानी आराम से, गमिष्यामि जाऊंगा। तुम दोनों लकड़ी के एक डंडे को दोनों तरफ से पकड़ लेना और मैं उसमें बीच में लटक कर आराम से चला जाऊंगा। ये इस गद्यांश से संबंधित कठिन शब्दार्थ। हंसौ अकथयताम, दोनों हंसों ने कहा, संभवति एषः उपायः, एषः उपायः यह उपाय, संभवति संभव है, ऐसा हो सकता है, किंतु लेकिन, अत्र एकः अपायोपि वर्तते, अत्र यानी यहाँ, एकः एक, अपायः यानी हानि, अपि भी, वर्तते है, इसमें एक हानि भी हो सकती है। आवाभ्याम नीयमानं त्वामवलोक्य जनाः किंचिद वदिष्यन्ति एव आवाभ्याम नीयमानम, हम दोनों के द्वारा ले जाते हुए, त्वाम अवलोक्य, त्वाम यानी तुम्हें अर्थात कछुए को, अवलोक्य देखकर, जनाः लोग, किंचिद वदिष्यन्ति एव, किंचिद यानी कुछ, वदिष्यन्ति एव कहेंगे ही। जब हम दोनों लकड़ी के डंडे के सहारे तुम्हें ले जा रहे होंगे तो तुम्हें देखकर लोग कुछ ना कुछ जरूर बोलेंगे। यदि त्वम उत्तरम दास्यसि, यदि त्वम अगर तुम, उत्तरम दास्यसि उत्तर दोगे, यदि तुम उनकी बात का उत्तर दोगे, तदा तब, तव मरणम निश्चितम तुम्हारा मरना निश्चित है। अतः त्वम अत्रैव वस, अतः त्वम इसलिए तुम, अत्रैव यहीं, वस रहो। तत् श्रुत्वा यह सुनकर, क्रुद्धः कूर्मः अवदत् क्रोधित कछुआ बोला, किम अहम मूर्खः, किम अहम क्या मैं, मूर्खः मूर्ख हूँ, उत्तरम न दास्यामि उत्तर नहीं दूंगा, किंचिदपि न वदिष्यामि किंचिद अपि कुछ भी, न वदिष्यामि नहीं बोलूंगा। अतः अहम यथा वदामि, अतः अहम यानी इसलिए, अहम यानी मैं, यथा वदामि जैसा कहता हूं, तथा युवाम कुरुतम, युवाम यानी तुम दोनों, तथा कुरुतम वैसा ही करो, मैं जैसा कह रहा हूं तुम दोनों वैसा ही कीजिए। ये इस गद्यांश से संबंधित कठिन शब्दार्थ। एवं काष्ठ दंडे यानी लकड़ी के डंडे पर लंबमानम लटकते हुए कूर्मम कछुए को पौराह अपश्यन, पौराह यानी ग्वालों ने अपश्यन देखा। चित्र में देखें, ये दोनों हंस एक लकड़ी के डंडे को पकड़कर उड़ रहे हैं और कछुआ बीच में इसे पकड़कर लटका हुआ है। इस लटकते हुए कछुए को पौराह अपश्यन ग्वालों ने देखा। पश्चाद अधावन, पश्चाद यानी पीछे, अधावन दौड़े, अवदंच और बोले। कौन बोले? ग्वाले बोले। क्या बोले? हन हो, ओहो, महदाश्चर्यम, महत प्लस आश्चर्यम, महत यानी महान, बहुत बड़ा, आश्चर्य यानी अचंभा। देखो कितना बड़ा आश्चर्य है। चित्र में देखें, नीचे ये ग्वाले हैं, ऊपर दोनों हंस कछुए को उड़ाकर ले जा रहे हैं। तो ग्वाले कहते हैं हंसाभ्याम सह कूर्मोपि उड्डीयते, हंसाभ्याम सह दो हंसों के साथ, कूर्मः अपि कछुआ भी, उड्डीयते उड़ रहा है। कश्चिद वदति कोई कहता है, उन ग्वालों में से एक व्यक्ति कहता है, यद्ययम यदि अयम अगर यह, कूर्मः यानी कछुआ, अगर यह कछुआ कथमपि निपतति कैसे भी करके, निपतति यानी गिरता है, तदा तो अत्रैव यहीं पक्त्वा खादिष्यामि, पक्त्वा यानी पकाकर खादिष्यामि खाऊंगा। अगर ये कछुआ यहाँ गिर जाए तो मैं इसे यहीं पकाकर खाऊंगा। अपरह अवदत, दूसरा ग्वाला बोला, सरस तीरे दग्धुआ खादिष्यामि, सरस तीरे तालाब के किनारे दग्धुआ जलाकर यानी भूनकर आग में पकाकर खादिष्यामि खाऊंगा। अगर ये कछुआ गिरा तो मैं इसे तालाब के किनारे ले जाकर भून कर खाऊंगा। अन्यः अकथयत, अन्य तीसरे ने कहा, गृहम नीत्वा भक्षयिष्यामि, गृहम नीत्वा घर ले जाकर भक्षयिष्यामि खाऊंगा, मैं तो घर ले जाकर खाऊंगा। इति ऐसा। तेषाम तद वचनम श्रुत्वा, तेषाम यानी उनके, किनके, ग्वालों के, तद वचनम वे सब बातें, श्रुत्वा सुनकर, कूर्मः क्रुद्धः जातः, कछुआ क्रोधित हो गया। ग्वालों की बात सुनकर कछुआ क्रोधित हो गया, कछुए को गुस्सा आ गया। ये इस गद्यांश से संबंधित कठिन शब्दार्थ। मित्राभ्याम दत्तम वचनम विस्मृत्य, मित्राभ्याम अपने दोनों मित्रों को दत्तम वचनम दिया हुआ वचन, विस्मृत्य भूलकर, सह अवदत वह बोला। कौन बोला? कछुआ। जब ग्वालों ने उसे खाने की बात कही तो कछुए को गुस्सा आ गया और वो अपने मित्रों को दिया हुआ वचन भूल गया कि उड़ते समय वो कुछ भी नहीं बोलेगा। गुस्से में आकर सह अवदत वह बोला, यूयम भस्म खादत, यूयम यानी तुम सब, अरे ग्वालो मुझे खाने की बजाय तुम भस्म खादत राख खाओ, उसने ऐसा कहा। तत्क्षणम एव उसी क्षण ही, उसी समय ही, कूर्मः कछुआ, दंडात भूमौ पतितः, दंडात उस लकड़ी के डंडे से अलग होकर, भूमौ पतितः, भूमौ यानी भूमि पर, पतितः गिर गया। कछुए ने बोलने के लिए ज्यों ही मुंह खोला वो डंडे से अलग होकर जमीन पर गिर गया। पोरैः सह मारितः, पोरैः यानी ग्वालों के द्वारा, सह मारितः वह मारा गया, यानी ग्वालों ने उसे मार डाला। अतएवोक्तम, अतः यानी इसलिए, एव ही, उक्तम कहा गया है, इसलिए किसी ने कहा है, सुहृदाम हित कामानाम वाक्यम यो नाभिनंदति स कूर्म इव दुर्बुद्धि काष्ठाद भ्रष्टो विनश्यति। अर्थात सुहृदानाम मित्रों की, कैसे मित्रों की, हित कामानाम भला चाहने वाले, भला चाहने वाले मित्रों की, वाक्यम यानी बात को, यह जो व्यक्ति न अभिनंदति नहीं मानता है, सह वह व्यक्ति काष्ठाद भ्रष्टो लकड़ी के डंडे से गिरकर मरने वाले दुर्बुद्धि दुष्ट बुद्धि वाले कूर्म इव कछुए की तरह से विनश्यति नष्ट होता है। अर्थात जो भला चाहने वाले मित्रों की बात को स्वीकार नहीं करता है वह लकड़ी के डंडे से गिरने वाले दुष्ट बुद्धि यानी मूर्ख कछुए के समान नष्ट हो जाता है, यानी उसका मरना, उसका विनाश होना निश्चित है। ये इस गद्यांश से संबंधित कठिन शब्दार्थ। अब हम चर्चा करेंगे अभ्यास कार्य पर। पहला प्रश्न है, उच्चारणम कुरुत, उच्चारण कीजिए। फुल्लोत्पलम, फुल्लोत्पल ये तालाब का नाम है। कंबुग्रीवः, कंबुग्रीव ये कछुए का नाम है। उक्तवान कहा, भवद्भ्याम तुम्हारे द्वारा, अवलंब्य लटक कर, आवाभ्याम हम दोनों द्वारा, हृदम तालाब, उड्डीयते उड़ रहा है, पक्त्वा पकाकर, भक्षयिष्यामि खाऊंगा, सुहृदाम मित्रों की, भ्रष्टः भ्रष्ट। अगला प्रश्न है, एक पदेन उत्तरत, एक शब्द में उत्तर दीजिए। पहला है, कूर्मस्य किम नाम आसीत, कछुए का क्या नाम था? कंबुग्रीवः कंबुग्रीव। सरस्तीरे के आगच्छन्, तालाब के किनारे कौन आए? धीवराः यानी मछुआरे। कूर्मः केन मार्गेण गन्तुम इच्छति, कछुआ किस मार्ग से, कौन से रास्ते से जाना चाहता है? आकाश मार्गेण, आकाश के रास्ते से। लंबमानम कूर्मम दृष्ट्वा के अधावन, लटकते हुए कछुए को देखकर कौन दौड़े? पौराहा यानी ग्वाले। अगला प्रश्न है, अधोलिखितानि वाक्यानि, नीचे लिखे हुए ये वाक्य, कह कम प्रति कथयति, कौन किसे कहता है, इति लिखत, ऐसा लिखिए। यथा उदाहरण दिया है, प्रातः यद उचितम तत् कर्तव्यम, सुबह जो तुम्हें उचित लगे वही कर लेना। ये किसने कहा? हंसौ, दोनों हंसों ने। किससे? कूर्मम प्रति, कछुए से। अहम भवद्भ्याम सह आकाश मार्गेण गंतुम इच्छामि, मैं तुम दोनों के साथ आकाश के रास्ते से जाना चाहता हूं। ये किसने कहा? कूर्मः हंसौ प्रति, कछुए ने हंसों से। अत्र कह उपायः, इसमें क्या उपाय है? किसने कहा? हंसौ कूर्मम प्रति, हंसों ने कछुए से। अहम उत्तरम न दास्यामि, मैं उत्तर नहीं दूंगा। कूर्मः हंसौ प्रति, कछुए ने हंसों से कहा। यूयम भस्म खादत, तुम राख खाओ। किसने कहा? कूर्मः। किससे? पौरान प्रति, यानी ग्वालों से। अगला प्रश्न है मंजूषातः, यानी इस मंजूषा से, इस पेटी से क्रियापदम चित्वा, ये क्रिया शब्द चुनकर वाक्यानि पूरयत, नीचे दिए गए वाक्यों को पूरा कीजिए। पहला है हंसाभ्याम सह कूर्मोपि उड्डीयते, हंसों के साथ कछुआ भी उड़ रहा है। अहम किंचिदपि न वदिष्यामि, मैं कुछ भी नहीं बोलूंगा। यह हित कामानाम सुहृदाम वाक्यम न अभिनंदति, जो भला चाहने वाले मित्रों की बात नहीं मानता है। एकः कूर्मः अपि तत्रैव प्रतिवसति स्म, एक कछुआ भी वहां रहता था। अहम आकाश मार्गेण अन्यत्र गन्तुम इच्छामि, मैं आकाश के रास्ते से दूसरी जगह जाना चाहता हूँ। वयं गृहं नीत्वा कूर्मं भक्षयिष्यामः, हम कछुए को घर ले जाकर खाएंगे। अगला प्रश्न है पूर्ण वाक्येन उत्तरत, पूर्ण वाक्य में उत्तर दीजिए। पहला प्रश्न है कच्छपः कुत्र गन्तुम इच्छति, कछुआ कहाँ जाना चाहता है? कच्छपः अन्यम ह्रदम अन्यम सरोवरम गन्तुम इच्छति, कछुआ दूसरे तालाब में जाना चाहता है। कच्छपः कम उपायम वदति, कछुआ क्या उपाय बताता है? कच्छपः वदति युवाम एकम काष्ठदंडम चंचुआ धारयताम, तुम दोनों लकड़ी के एक डंडे को चोंच से पकड़ लीजिए। अहम काष्ठदंड मध्य अवलंब्य युवयोः पक्षबलेन सुखेन गमिष्यामि, मैं डंडे के बीच में लटक कर तुम दोनों के पंखों की ताकत से आराम से जाऊंगा। लंबमानम कूर्मं दृष्ट्वा पौराः किम अवदन, लटकते हुए कछुए को देखकर ग्वाले क्या बोले? पौराः अवदन, ग्वाले बोले, हन हो ओहो महदाश्चर्यम, महान आश्चर्य है। हंसाभ्याम सह कूर्मोपि उड्डीयते, दो हंसों के साथ कछुआ भी उड़ रहा है। कूर्मः मित्रयोः वचनम विस्मृत्य किम अवदत्, कछुआ मित्रों की बात को भूलकर क्या बोला? कूर्मः मित्रयोः वचनम विस्मृत्य अवदत्, कछुआ अपने मित्रों की बात को भूलकर बोला, यूयम भस्म खादत, तुम राख खाओ। अगला प्रश्न है घटनाक्रमानुसारम वाक्यानि लिखत, नीचे दिए गए इन वाक्यों को घटनाक्रम के अनुसार लिखें, यानी कहानी में पहले कौन सी घटना हुई, फिर कौन सी, फिर कौन सी, इस प्रकार। तो आइए देखते हैं सबसे पहले क्या होता है। कूर्मः हंसौ च एकस्मिन् सरसि निवसन्ति स्म, कछुआ और हंस एक तालाब में रहते हैं। फिर क्या होता है? केचित् धीवराः सरस तीरे आगच्छन्, कुछ मछुआरे तालाब के किनारे आते हैं। फिर क्या हुआ? वयं श्वः मत्स्य कूर्मादीन मारयिष्यामः, हम कल मछली और कछुओं को मारेंगे। इति धीवराः अकथयन, ऐसा मछुआरों ने कहा। जब मछुआरों ने ये कहा तो क्या हुआ? कूर्मः अन्यत्र गंतुम इच्छति स्म, कछुआ दूसरी जगह जाना चाहता है। इसके लिए क्या करते हैं? कूर्मः हंसयोः सहायतया आकाश मार्गेण अगच्छत, कछुआ हंसों की सहायता से आकाश मार्ग से जाता है। फिर क्या होता है? लंबमानम कूर्मम दृष्ट्वा पौराः अधावन, लटकते हुए कछुए को देखकर ग्वाले दौड़ते हैं। फिर क्या होता है? पौराः अकथयन, ग्वाले कहते हैं, वयम पतितम कूर्मम खादिष्यामः, हम गिरे हुए कछुए को खाएंगे। और फिर क्या होता है? कूर्मः आकाशात पतितः पौरैः मारितश्च, कछुआ आकाश से गिरता है और ग्वालों के द्वारा मारा जाता है। ये है प्रश्न छह के उत्तर सही क्रम में लिखे हुए। अगला प्रश्न है, मंजूषातः पदानि चित्वा रिक्त स्थानानि पूरयत। इस पेटी से सही शब्द चुनकर रिक्त स्थान भरिए। एक कहानी दी है, उसमें कुछ रिक्त स्थान हैं, इन शब्दों की सहायता से वो रिक्त स्थान भरने हैं। एकस्य वृक्षस्य शाखासु, एक पेड़ की टहनियों पर अनेके काकाः वसन्ति स्म, अनेक कौवे रहते थे। तस्य वृक्षस्य कोटरे, उस वृक्ष के कोटर में एकः सर्पः अपि अवसत, एक सांप भी रहता है। काकानाम अनुपस्थितौ सर्पः काकानाम शिशून खादति स्म, कौवों की अनुपस्थिति में जब कौवे वहां नहीं होते तो वह सांप कौवों के बच्चों को खाता था। काकाः दुखिताः आसन, कौवे दुखी थे। तेषु एकः वृद्धः काकः उपायम् अचिन्तयत्, उनमें से एक बूढ़े कौवे ने एक उपाय सोचा। वृक्षस्य समीपे, उस पेड़ के पास में जलाशयः आसीत्, एक तालाब था। तत्र एका राजकुमारी स्नातुम जलाशयम् आगच्छति स्म, एक राजकुमारी नहाने के लिए उस तालाब में आती थी। शिलायाम स्थितम तस्याः आभरणम आदाय, शिलायाम यानी पत्थर पर रखे हुए तस्याः आभरणम उस राजकुमारी के गहनों को आदाय लाकर एकः काकः वृक्षस्य उपरि अस्थापयत, एक कौवे ने पेड़ के ऊपर रख दिए। एक कौवा उस राजकुमारी के गहने उठाकर ले आया और पेड़ की टहनियों पर टांग दिए। राजसेवकाः काकम अनुसृत्य वृक्षस्य समीपम अगच्छन्, राजसेवकाः राजा के नौकर कौवे का पीछा करते हुए पेड़ के पास आ गए। तत्र ते तम सर्पम च अमारयन्, वहां उन्होंने उन राजसेवकों ने उस सांप को मार डाला। अतएव उक्तम, इसलिए कहा है, उपायेन सर्वम सिद्ध्यति, उपाय से सब सिद्ध हो जाता है, सभी समस्याओं का समाधान हो जाता है।
ये था पाठ दुर्बुद्धि ही विनश्यति। इस पाठ से संबंधित कोई भी प्रश्न हो तो कृपया कमेंट्स में लिखकर अवश्य पूछें। धन्यवाद।